So hey hello what's up guys, कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ सारे ठीक होंगे। सो गाइस यार आई हूँ एक और नई वीडियो एडिटिंग के साथ। एंड ये वाला जो सॉन्ग है ना, आपने सुना ही होगा, Besharmi Ki Height सारी रात, ये वाला सॉन्ग है। एंड आप लोगों को प्रीव्यू में पता चल जाएगा। एंड गाइस यार सबसे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूँगा, उसके बाद मैं प्रीव्यू दिखाऊंगा। रिक्वेस्ट ये है कि जो भी चैनल पर नए हैं या पहली बार है, चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, वरना डिसलाइक भी कर सकते हो। सो जो मर्जी करके जाओ गाइस यार, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो सबसे पहले आप प्रीव्यू देखें।
चैनल को सब्सक्राइब करो पहले, हाँ जल्दी करो। मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। ये लाल कलर का बटन नहीं, इसे दबाओ, जल्दी दबाओ, जल्दी दबाओ, फिर मैं शुरू करूँ। दबा दो जल्दी, दबा दिया, घंटी भी दबा देना, ठीक।
ईमानदारी की बीमारी छोड़ के आजा, दौड़ के आजा, ओ करे दिल तुझको इनवाइट। ओ सारी नाइट Besharmi Ki Height, ओ सारी नाइट Besharmi Ki Height, एक तू एक मैं और हो डिम डिम ये लाइट।
सो गाइज यार कुछ इस टाइप की वीडियो एडिटिंग करनी है तो आपको क्या करना पड़ेगा, इस वीडियो को लास्ट तक देखना है। एंड गाइज यार थोड़ा सा वेबसाइट डाउन चला गया था बट मैंने फिक्स कर दिया। तो आप इजीली से मटेरियल्स डाउनलोड कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा एंड वहाँ पे टैप करोगे एंड एक वेबसाइट पे पहुँचोगे एंड वहाँ से ईजिली से सारे मटेरियल्स को डाउनलोड कर सकते हो। एंड गाइज यार डाउनलोड करने के बाद आपको जो है सारे प्रोजेक्ट को अपने जो है अलाइट मोशन में आपको इंपोर्ट करना है। एंड then guys आपको क्या करना है, अपने अलाइट मोशन को ओपन करना है। एंड अलाइट मोशन ओपन करने के बाद गाइज यार आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा। तो then आपको क्या करना, प्लस के राइट से मैं प्रोजेक्ट के ऑप्शन में जाना है। सिंपल से सबसे पहले आपको प्रोजेक्ट को इंपोर्ट कर लेना, जो कि आपको पता होगा कैसे इंपोर्ट करना। तो सबसे पहले आपको क्या करना, प्रोजेक्ट को इंपोर्ट करना, then आपको प्रोजेक्ट के ऑप्शन में जाना गाइस। एंड पहले आपको बिटमोग वाले प्रोजेक्ट में जाना है एंड कुछ इस टाइप से देखने को मिल जाएगा गाइस। एंड उसके बाद यहाँ पे हमारा लाइट्स बिल्कुल तैयार है, सारा कुछ इसमें दिया हुआ है, सारा कुछ आपको पहले से मिल जाएगा, इफेक्ट वगैरह सब कुछ गाइस। तो आपको क्या करना है, सिंपल से फोटोज इंपोर्ट करना है एंड आप जो भी फोटो सेलेक्ट कर रहे हो उसको पहले आपको क्रॉप करना पड़ेगा नाइन सिक्सटीन में। एंड क्रॉप करने के लिए ना बहुत सारे ऐप है जो कि नाइन सिक्सटीन में इमेज क्रॉप कर देंगे, बट आप अगर आप गैलरी से क्रॉप करना चाहते हो वहाँ से भी कर सकते हो। एंड मैं बताऊँगा अलाइट मोशन से कैसे करना, काफ़ी वीडियोज़ में बताया एंड आप सबों को आता ही होगा। तो आपको कहना बैक जाना गाइस, प्लस वाला आइकन पे टैप करना एंड यहाँ पे नाइन सिक्सटीन वाला रेशियो लेना। ये अदर कोई सिलेक्ट होगा तो नाइन सिक्सटीन वाला रेशियो को सिलेक्ट करें एंड then simple से क्रिएट प्रोजेक्ट पे टैप कर दें।
देन प्लस वाले आइकन पे टैप करें एंड मीडिया के ऑप्शन में गाइस गाइस जाएँ एंड यहाँ पे देख सकते हो ये सारे फोटोज़ मेरे टेलीग्राम चैनल पे एच डी क्वालिटी में सारे मिल जाएंगे, तो जाके इजीली से डाउनलोड कर सकते हो गाइस। एंड यहाँ से सिंपल से हम इमेज को सिलेक्ट करेंगे एंड इस टाइप से एक कोई भी कॉर्नर को पकड़ेंगे एंड इस टाइप से इसको जूम करेंगे गाइस एंड इसको इस टाइप से मिडल में कर लेंगे एंड थोड़ा सा स्लाइड करके आगे की ओर जाएंगे, सेटिंग राइट में आइकन उस पर टैप करेंगे, टर्न फ्रेम एज पीएनजी पे गाइस एंड जैसे एक्सपोर्ट पे टैप करेंगे ना इसी फ्रेम में क्रॉप होके आ जाएगा। देन आपको क्या करना, सेव पे टैप करना है एंड इसको क्लोज करके एंड इसको डिलीट कर देना गाइस। देन फिर से प्लस पे टैप करना मीडिया के ऑप्शन में एंड यहाँ से एक बॉय के इमेज को ले लेते हैं जो कि कुछ इस टाइप से ये वाला है एंड देन इस टाइप से इसको जूम करेंगे गाइस एंड थोड़ा सा स्लाइड करके आगे की ओर जाएंगे, सेटिंग के लिए मैं सोर्स पे टैप करेंगे, करंट फ्रेम एज पीएनजी पे एंड जैसे एक्सपोर्ट पे टैप करेंगे ना गाइस इसी फ्रेम में एक्सपोर्ट होके आ जाएगा। देन आपको सेव पे टैप करना, क्लोज करना है एंड देन बैक जाएंगे गाइस, हमारा जो है फोटोज क्रॉप हो गया। एंड देन आपको अपने बिटमार्क वाले में आ जाना, थोड़ा सा स्लाइड करके आगे की ओर जाना गाइस एंड यहाँ पे आपको ना डबल बिटमार्क्स देखने को मिल जाएंगे कुछ इस वाले पॉइंट पे। एंड यहाँ पे सबसे पहले गाइस यार आपको बॉय की इमेज को इंपोर्ट करना, तो आपको क्या इंपोर्ट कैसे करना है, इस पर आपने टैप करना है एंड देन कलर एंड फिल के ऑप्शन में स्टार वाले आइकन पे टैप करना गाइस एंड यहाँ से आपको अलाइट मोशन के फोल्डर को सिलेक्ट करना, देन आपको इमेज को सिलेक्ट करना, टॉप पे प्लस वाला आइकन, देन आगे की ओर जाना गाइस, इमेज अगले वाले लेयर पे टैप करना, कलर एंड फिल के ऑप्शन में स्टार वाले आइकन पे टैप करना, इमेज सेलेक्ट हो जाएगा, टॉप पे प्लस वाला आइकन गाइस कुछ इस टाइप से इंपोर्ट हो जाएगा। देन आगे की ओर जाएंगे, इस पर टैप करेंगे, कलर एंड फिल के ऑप्शन में स्टार वाला आइकन एंड यहाँ से इमेज को सिलेक्ट करें, टॉप पे प्लस वाला आइकन। सो इसी टाइप से गाइस आपको जब तक अगला डबल बीट मार्क नहीं आता तब तक आपको क्या करना, बॉय के इमेज को ही रिप्लेस करते जाना। तो यहाँ पे हम करके बता रहे हैं आपको क्या करना, सिंपल से इमेज को सिलेक्ट करना, टॉप पे प्लस वाला आइकन एंड ये करना गाइस यार बिल्कुल आसान है, देख सकते हो कितने ईजिली से हो रहा है। तो यहाँ पे हम ये लास्ट वन है तो इस पर भी हम इंपोर्ट कर लेते हैं एंड इंपोर्ट करने के बाद गाइस यार आप देख सकते हो यहाँ पर डबल बिट मार्क आ गया। तो अब आपको गर्ल के इमेज को इंपोर्ट करना, तो सिंपल से आपने लेयर पे टैप करना, कलर फिल के ऑप्शन में स्टार वाले आइकन पे टैप करना गाइस एंड आपको इमेज को सिलेक्ट करना है, टॉप पे प्लस वाला आइकन, देन आगे की ओर जाना, इस पर टैप करना अगले वाले लेयर पे कलर फिल के ऑप्शन में स्टार वाला आइकन पे एंड यहाँ से इमेज को सिलेक्ट करके टॉप पे प्लस वाला आइकन गाइस, देन आगे की ओर जाएंगे एंड यहाँ पे एक एक लेयर पे टैप करके ना गाइस यार सभी पे गर्ल की इमेज को लगा लेंगे। उसके बाद एक ग्रुप आएगा गाइस एंड ग्रुप में भी इंपोर्ट करना पड़ेगा, उसमें थोड़ा सा आपको प्रॉब्लम दे सकता है बट आप वीडियो को एंड तक जरूर से देख के जाएं। एंड गाइस यार जो भी जो भी चैनल पर नया ना गाइस यार फोर्टी के हिट करने वाला हूँ तो आप जरूर से सब्सक्राइब करें एंड मेरे को थोड़ा सा हेल्प करें फोर्टी के हिट करने में। एंड देन गाइस यार आपको क्या करना है, सो यहाँ से सबसे पहले हम ये गर्ल की इमेज को इंपोर्ट कर लेते हैं एंड लास्ट वन, तो यहाँ पे आपको इस पर टैप करना, कलर फील्ड के ऑप्शन में स्टार वाले आइकन पे टैप करना गाइस, इमेज को सिलेक्ट करना, टॉप पे प्लस वाला आइकन, देन आगे की ओर जाएंगे गाइस यार यहाँ पे ग्रुप देखने को मिल रहा है तो आपसे सिंपल से ग्रुप पे टैप करना, एडिट पे जाना है एंड इसके अंदर कुछ इस टाइप से लेयर्स देखने को मिल जाएंगे। तो सबसे पहले वाला लेयर कुछ इस टाइप से है एंड देख सकते हो गाइस कुछ इस टाइप से आपको एनिमेशन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले स्टार्टिंग वाले में जो यहाँ पे सबसे आगे लेयर उस पर टैप करना, कलर एंड फिल के ऑप्शन में स्टार वाले आइकन पे टैप करना गाइस एंड सबसे पहले हम गर्ल की इमेज को सिलेक्ट करेंगे एंड टॉप पे प्लस वाला आइकन गाइस। Then आगे की ओर जाएंगे एंड यहाँ पे आपको दूसरा इमेज देखने को मिल रहा है। सो आपने इस पर टैप करना, कलर फील्ड के ऑप्शन में स्टार वाले आइकन पे टैप करना गाइस, बाय इमेज को सिलेक्ट कर लेना। एंड उसके बाद गाइस यार यहाँ पे हम गलत चले गए हैं, जो नीचे वाला लेयर है उस पर भी आपको गर्ल की इमेज को सिलेक्ट करना एंड जो ऊपर वाला इमेज था, इस ऊपर वाला लेयर है ना, ये वाला लेयर, आपने इस पर टैप करना, कलर एंड फील के ऑप्शन में स्टार वाले आइकन पे टैप करना। अब आपको बॉय के इमेज को सिलेक्ट करना है, टॉप पे प्लस वाला आइकन गाइस, then ये आ जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना, देखना कुछ इस टाइप से हो रहा है, तो आपको सबसे पहले आपको गर्ल की इमेज को लगाना है एंड then उसके बाद बॉय की इमेज को, ठीक है। तो ये गर्ल की इमेज आ गया एंड इसके बाद आपको सिंपल से यहाँ पे बॉय की इमेज को लगा लेना एंड then उसके बाद गाइस आगे की ओर जाना है एंड यहाँ पे देख सकते हो ये इमेज एंड यहाँ पे ये गर्ल की, तो यहाँ पे आपको गर्ल की इमेज को लगाना है। तो यहाँ पे देख सकते हो ये रहा गर्ल की इमेज, यहाँ पे हमने लगा लिया, देख सकते हो कुछ इस टाइप से एनिमेशन देखने को मिल रहा है। तो ये गलत हो गया, आपको अब बॉय की इमेज को लगाना था एंड ये फाइनली डन, देख सकते हो। एंड उसके बाद गाइस यार आपको क्या करना है, सबसे जो ऊपर में लेयर देखने को मिल रहा है, देख सकते हो कुछ ये वाला लेयर, सो आपने इस पर टैप करना कलर फील्ड के ऑप्शन में एंड यहाँ पे गर्ल की इमेज को रिप्लेस करना है। एंड यहाँ पे भी गाइज यार यहाँ पे भी आपको करना था, तो यहाँ पे हम बॉय की इमेज को लगा लेते हैं, देख सकते हो। आप जब इंपोर्ट करोगे ना तो आपको पता चल जाएगा। तो देख सकते हो कुछ इस टाइप से हमारा एनिमेशन हो गया एंड यहाँ पे हमारे गर्ल की इमेज मिसिंग है, तो यहाँ पे गर्ल की इमेज को लगा लेते हैं and we are done. Then देख सकते हो गाइस पूरी, अ, मतलब कि यहाँ पे रह गया, तो यहाँ पे हम ये गर्ल की इमेज है, तो इस गर्ल की इमेज को इंपोर्ट करते हैं एंड उसके बाद आगे की ओर जाएंगे एंड यहाँ पे बॉय की इमेज को, तो ईजिली से हम यहाँ पे इंपोर्ट कर रहे हैं गाइस। यहाँ पे भी गर्ल की इमेज है गाइस, देख सकते हो यहाँ पे गर्ल की इमेज छोटे होके एनिमेट आउट हो रहा है, तो देख सकते हो कुछ इस टाइप से। Then finally आपको बैक जाना गाइस एंड then आगे की ओर चले जाना एंड यहाँ पे हमारा जो ग्रुप के में जितने सारे भी इमेज इंपोर्ट करने थे वो सारे हमने इंपोर्ट कर लिए, एनिमेशन वगैरह सब कुछ सेट हो जाएगा। उसके बाद गाइस यार जो स्टार्टिंग में ना, मतलब कि जो ग्रुप के बाद वाला लेयर है ना, वहाँ पे आपको बॉय की इमेज को लगाना है, ठीक है गाइस। बॉय की इमेज को इंपोर्ट करना, सो इंपोर्ट करें, then आगे की ओर जाएंगे गाइस एंड आपको क्या करना, रिप्लेस करने का बिल्कुल सिंपल सा ट्रिक आपको आ जाएगा। उसके बाद कुछ इस वाले ड्यूरेशन तक आपको गाइस यार इंपोर्ट करना है एंड ये ड्यूरेशन वगैरह नोट कर सकते हो। यहाँ पे जैसे ग्रुप खत्म होता है ना, उसके बाद वहाँ उसके आगे वाले लेयर से लेके एंड कुछ इस वाले अगले वाले डबल बिट मार्क देख सकते हैं एंड ड्यूरेशन भी नोट कर सकते हो। एंड यहाँ से लेके गाइस एंडिंग तक आपको गर्ल की इमेज को रिप्लेस करना है। तो सिंपल से आपको समझ आ गया होगा, होप करता हूँ समझ आ गया होगा गाइस। तो यहाँ पे देख सकते हो गर्ल की इमेज एंड then ending में जाना गाइस एंड यहाँ पे लेयर पे टैप करना, कलर एंड फिल के ऑप्शन में स्टार वाले आइकन पे टैप करना, इमेज को सिलेक्ट करना, टॉप पे प्लस वाला आइकन। सो फाइनली हम लगा लिए, कुछ इस टाइप से देखने को मिल जाएगा। उसके बाद गाइस यार यहाँ पे अगर आप एच डी आर प्रीसेट लगाना चाहते हो तो लगाएं, नहीं तो आप क्या करें सिंपल से एक्सपोर्ट कर सकते हो। तो मैं एच डी आर प्रीसेट लगा के बताता हूँ, जो कि कुछ इस टाइप से देखने को मिल जाएगा। सो एच डी आर प्रोजेक्ट में आए, then double डब्बे पे टैप करना एंड सेलेक्ट ऑल लेयर पे टैप करना, डबल डब्बे पे वापस से सिलेक्ट करना एंड कॉपी सेवन लेयर पे टैप करना, then back जाना गाइस, अपने बिटमार्क वाले में आ जाना।
एंड आ जाने के बाद गाइस यार आगे की ओर जाएं जहाँ से हमारा इमेज स्टार्ट होना कुछ उस वाले पॉइंट पे जाना। तो यहाँ पे आगे एंड then double double पे टैप करना एंड पेस्ट सेवन लेयर, यहाँ पे सारे लेयर पेस्ट हो जाएंगे। उसके बाद गाइस यार एंडिंग में चले जाना। एंडिंग में जाने के बाद एक एक करके सारे लेयर को आपको सिलेक्ट करना। सो सिंपल से होल्ड करके रखना एंड then एक एक टैप में आपको सारे लेयर सेलेक्ट कर लेना है। एंड सेलेक्ट करने के बाद गाइस यार ये आइकन दिख सक देख सकते हो कुछ ये वाला आइकन, जैसे इस पर टैप करोगे ना यहाँ पे ये एंडिंग तक आ जाएगा। एंड फाइनली हमारा वीडियो जो है पूरा तैयार हो गया। उसके बाद सेटिंग में उस पर टैप करना, वीडियो पर टैप करना, एक्सपोर्ट पे टैप करना। एंड यहाँ पे जो मैंने कुछ फोटोज़ को नहीं रिप्लेस किए हैं तो यहाँ पे एक्सपोर्ट एनीवे पे टैप करूँगा एंड ये जो फाइनल एक्सपोर्टिंग पे लग जाएगा। सो गाइस कुछ इस टाइप से वीडियो को बनाएं एंड एक्सपोर्ट कर लें। कैसे लगी वीडियो नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें।